स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे डायबिटीज़ में डाइट मैनेजमेंट के बारे में। जी हाँ, आज हम जानेंगे कि डायबिटीज़ के मरीजों को दिन भर में कितनी बार खाना खाना चाहिए और आज ही के वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि डायबिटीज़ में मेन डाइट और मिनी डाइट को मैनेज करने के आपके शरीर को क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं और आपका ब्लड शुगर लेवल कैसे कंट्रोल में रहता है। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि हमेशा से दिन में 3 बार खाने का सिस्टम बना हुआ है, लेकिन डायबिटीज़ के मरीजों को अपने खान-पान में इस सिस्टम में कुछ ना कुछ बदलाव करना बेहद ज़रूरी होता है ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल दिन भर सही बना रहे। मैं आपको बताऊं कि अगर डायबिटीज़ के मरीज़ इस डाइट सिस्टम में ज़रूरी बदलाव कर पाते हैं तो इससे उनके शरीर को कई फ़ायदे प्राप्त होते हैं और साथ ही साथ ब्लड शुगर भी कंट्रोल में रहता है। तो आगे के वीडियो में हम इस डाइट मैनेजमेंट के शरीर को मिलने वाले फ़ायदों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले आप समझिए कि आप अपनी डाइट को कैसे मैनेज करें। तो मैं आपको बताऊं कि आपको दिन भर में 3 तो मेन मील लेने हैं, यानी आप प्रॉपर तरीके से ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर कीजिए और डायबिटीज़ फ्रेंडली फूड आइटम्स खाइए। फिर इसके साथ साथ आप 3 मिनी मील लीजिए जिसमें 2 बार आपको फल खाने हैं और 1 से 2 बार आप हेल्दी स्नैक्स ले सकते हैं जैसे कि स्प्राउट्स, सूप या फिर स्मूदी आदि का सेवन कर सकते हैं। साथ ही साथ बात करें लिक्विड की तो आपको दिन भर में कम से कम 8 से 10 गिलास पानी ज़रूर पीना है और साथ में अगर संभव हो तो एक नारियल पानी, एक गिलास नींबू पानी और छाछ या फिर दूध आदि भी पी सकते हैं। दूध अगर पिएं तो लो फैट वाला दूध पीजिए। फिर बात करें कि आपको इस तरह के डाइट मैनेजमेंट से क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे, यानी आपके शरीर को क्या फ़ायदा प्राप्त होगा। तो सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है। जी हाँ, कई बार खाना खाने से आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है। बस आपको ध्यान रखना है कि जब भी खाना खाएं तो सीमित मात्रा में खाएं और इस प्रकार मेटाबॉलिज्म में बढ़ोतरी होने से जो खाने में उपस्थित पोषक तत्व हैं उनका हमारी कोशिकाएं और हमारे टिश्यू पर्याप्त तरीके से इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है और डायबिटीज़ में हमें फ़ायदा पहुंचता है। तो आप ध्यान दीजिए इस बात का। फिर बात करें दूसरे फ़ायदे की तो यह है कि हमारे हार्मोन्स बेहतर होते हैं। जी हाँ, कई बार खाना खाने से हमारे शरीर में हार्मोन्स भी मैनेज होते हैं, यानी शरीर की जितनी भी ग्लैंड्स हैं वो सही मात्रा में हार्मोन्स निकालना शुरू कर देती हैं। शरीर में फ्री रेडिकल्स की मात्रा घटती है, इम्यूनिटी बढ़ती है और ये सभी बातें कहीं ना कहीं डायबिटीज़ के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद हैं। फिर बात करें अगले फ़ायदे की तो ये है कि आपके शरीर में ज़्यादा फैट जमा नहीं होता। जी हाँ, अगर आप छोटी-छोटी डाइट दिन में कई बार खाते हैं तो इससे आपके शरीर में फैट जमा होने की संभावना घट जाती है। लेकिन ध्यान रखिए कि आप जब भी कुछ भी खाएं तो सीमित मात्रा में खाएं। ऐसा करने से अगर आप अपने वेट को मैनेज कर पाते हैं, अपने मोटापे को कम कर पाते हैं, तो निश्चित रूप से आपको डायबिटीज़ में फ़ायदा मिलेगा। फिर एक और फ़ायदा है कि मूड अच्छा रहता है और तनाव कम होता है। जी हाँ, डायबिटीज़ में जब हम इस तरह की मल्टीपल मील डाइट प्लान को फॉलो करते हैं तो इससे कहीं ना कहीं हमारे शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहती है, जिसकी वजह से हमारा मूड अच्छा होता है और शरीर में तनाव कम होता है। तो अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप भी इस मल्टीपल मील डाइट प्लान को फॉलो करके अपने आप को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। लेकिन बस जब भी इस डाइट प्लान को फॉलो करें तो अपने भीतर संयम रखें, ज़्यादा ना खाएं, कम खाएं, बार-बार खाएं, ये निश्चित रूप से आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you very much.